नवारष दोहजार सेतर विक्रम समवत से आध से शुरू हो रहा है हम लोग जनवरी से मनाते हैं हो नकली है वो गलत है यह वाला जो है असली है इसकी हम लोग अप्रतना करते हैं प्रार्तना करते है हम लोग आज से नवरात्री की विशेश क्लासेश शुरू करेंगे और यह नवरात्री पुरी तरह से उन रिशियों को समर्पित है जिन रिशियों का वर्णन राम चरित मानस में आया है या भगवान राम के चरितर में आया है भगवान शिव परवती से कहते हैं कि राम का चरित में ने मानस में रखाया इसलिए राम चरित मानस है राम चरित मानस जो गरंत है और वो मानस में रखाया है तो मैं तुम को सुनाओंगा तो शिव और उमा समवाद वही शी राम चरित मानस को तुछी दाजी ने लिखाए इसको हम लोग करें, इसके पहले हम थोड़ा सा याद करेंगे उस सत्ता को जिस सत्ता ने शी राम के रूप में जन्म लिया जिस सत्ता ने भगवान राम के रूप में जन्म लिया एक नहीं ऐसा कहा जाता है गयने को हर मनवंतर में श्री राम प्रकट होते हैं हर मनवंतर में वशिष्ट आते हैं तो ये जो भगवान राम है तुरेता युक के श्री राम कल्युक के श्री राम है ये दोनों के दोनों एक ही हैं ऐसा ये इस गीत में आयता है, जो बहुत सुन्दर भजन है, इस गीत को हम लोग करेंगे, गाएंगे, आपनों को सब को आता है, आप सब जानते हैं इसको, और मैंने गुनगुनाना सिखा दिया है परसों से, तो मैंने सुना कि पहले दिन बॉइज होस्टल में अनमान चाली स और मुझे उमीद है गल्स होस्टल में गैति चली सः पढ़े गई होगी, पढ़ी थी? नहीं पढ़ी? पार्ट नहीं हुआ? तो खुद अक daí महीं पढ़ सकते हुँ नहीं तो सब एक डॉमिट्री, गैती चली चली सा पढ़े बासे दुर्गा सब्षती भी पढ़ सकते हैं खुब लाम मिलेगा। पढ़ाई में भी लाम मिलेगा। प्रद्रिश्टी से चिंतन में लाम मिलेगा। तो, आज हम कहते हैं। Rahura तुनोर स्री राम एक है दुनिया जानन पाई क्यों के प्रताई तुनोर स्री राम एक है दुनिया जानन पाई तेरी सी केस तप साथा कलठक लाई दिखलाई दोनों ने ही एक तरगी रामा इड़ दोराई शुनोरे संतों दोनों की प्रभुताई आवल खेडा में जन में तप किया ही माले जातर किया जागरण कुंदलिनी का जोकी रोटी खातर किया जागरण कुंदलिनी का जोकी रोटी खातर दोनों ने ही एक तरगी रामा इड़ दोराई शुनोरे संतों दोनों की प्रभुताई दोनों की प्रभुताई दोनों पुरस विराट संग ठन करता भी दो संत और योधा दोनों है दुख हरता दोनों है वर्यादा पुरसोतम दोनों विमलह दैशुक दाई दोनों ने ही एक तरगी रामा इड़ दोराई सुनोरे संतों दोनों की प्रभुताई सुनोरे संतों दोनों की प्रभुताई शक्ति सिया की काम राम ने पिछली बार दिखाई अब की बार शक्ति दी प्रभुने माने मार्ग दिखाया नारी शक्ति महान जगत को यह अनुभूती कराई दोनों ने ही एक तरह की रामायन दोराई सुनोरे संतों दोनों की प्रभुताई सुनोरे संतों दोनों की प्रभुताई राम और सी राम एक है दुनिया जान न पाई दोनों ने ही एक तरह की राम आयन दोराई सुनोरे संतों दोनो की प्रभुताई सुनोरे संतों दोनो की प्रभुताई सासा कुल ओम् धूर्भुवास्वात्रसाधितुर्वारिम्यम्य भार्गोदेवस्यधिमाहि दियोयोलाः प्रचुदर्चुदर् ओम् गुरुर्भव गुरुर्वेष्णु गुरुरेयो महेष्वराः गुरु साक्षात्परप्रम्य दस्मैश्री गुरुवेणु अखंड मंडला आकारं जाख्टं गेन चराचरं स्कर्पधं दर्शितं गेणु दस्मैश्री गुरुवेणु मात्रवत लाल ये त्रीचा पित्रवत मार्ग दर्शिता नमोस्त गुरुसत्ता शरद्धा प्रग्यायुता शरद्धा प्रग्यायुता प्रशितिया ऐसी बनती है कि धर्ती का सुक्ष्म जगत से संपर्क हो जाता है ये जो नवरात्री है इसमें सुक्ष्म जगत से संपर्क आसान हो जाता है आप चाहें तो अपने अंदर दिव प्रेणाव को संचारित कर सकते हैं इसलिए नवरात्री का महत्तु है ये जो शेश दिनों में ये सुविधा नहीं है तीर्थ में की गई साधना और भी महत्पूर्ण होती है तुम जो बैठे हो तीर्थ में बैठे हो गंगा की तट गंगा की गोध हिमाले की छाया में तो शान्चित्र रिस्थिरता से कीगई साधना थोड़ी सी भी साधना हो तो फल देती है इसी तरह से परूम किये गए जितने भी कारे हो वो सफल होते हैं अपने साल में दो बार नवरात्री आती है प्रकट नवरात्री दो बार गुप्त नवरात्री आती है गुप्त नवरा उसमें विशेश रूप से संसार की शक्तियों को संचालित करता है परुख जगत इसमें सनातन परमात्मा के अभिवक्ति है शक्ति शक्ति इसमें डारेक्ट अभिवक्त होती इसलिए नव दुर्गा नव दुर्गा दुर्गा शक्ति का प्रतिक है इसमें सक्रिता है सत्रज्टत्र क्रियात्मक्ता है परमात्मा की वो इसे कहा जाता है कि इसमें नो का जो पुर्णांख है इसका महत्व है एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो नो दिन ही क्यों नो दिन भुज़ जादा होते हैं ये एक मौसम जा रहा है दूसरा मौसम आ रहा है इन नो दिनों में नो दुर्गा दुर्ग याने कठिन दुर्ग याने किला किले को पार करना है एक प्रकार से हमें दुर्गम को दुर्गम चीज को पार करना है इसको पार कर गए ये दि स्वस्थ रहेंगे आने वाले समय में और शारीरिक मान से काध्यापिक दिश्टी से स्वस्थ रहेंगे तो चेतना के नो विभागों के लिए नो दिन तय कर दिये रिशियों ने चेतना के नो विभाग हैं consciousness के 9 departments हैं उनके लिए नो दिन तय कर दिये दुर्गा सब्षति कबच में देवी के 9 रूप आते हैं शक्ति के अलग-अलग अभिवक्ति आती है 9 रूपों के लावा भी ठेर सारे रूप हैं पर 9 रूपों की चर्शा जादा होती है सश्टी के विकास के 9 चरण भगवान के अभिवक्ति के 9 चरण इनमें कोई प्रतक्ता नहीं है भगवती महाशक्ति अलग-अलग रूपों में अलग-अलग अभिवक्तियों प्रकट होती आपको मालू है प्रक्रती रूपे इन संस्तिता शक्ती रूपे इन संस्तिता मात रूपे इन संस्तिता शद्धा रूपे न संस्तिता ये विविन रूप है मा के नवरात्री में रात्री शब्द का बड़ा महत्व है रात्री में साधना का विशेश महत्व है तुमको रात्री में समय मिले तो फालतों की बातों में समय बिताने के बजाए यह देखे दस मिनिट तुम मान हो जाओ और दस मिनिट तुम अगर गायतिमित के जब मान से ग्रूप से कर लो दिहान करते हुए तो बहुत लाब मिले गए अब क्या करें इस नवरात्री में क्या करें करने योग करें और न करने योग न करें करने होगे क्या करें मंतजब करें आहार का नियमन करें जैसा मैंने कहा है कि सेमित आहार करें ज्यादा करेंगे तो नींद आएगी ज्यादा करेंगे तो बीमार होगा शरीर क्योंकि इन दिनों बीमारी होने की चांसे ज्यादा रहते हैं पार, द्रव्य, बहुत सारे निकलने कोशिश करते हैं और न करना है कि क्या है? इर्शादेश न करें इस पिरेड में गुस्सा भी न करें जहां तक हो सके इर्शादेश और गुस्सा क्रोध न करें किसी की परनिंदा न करें सबसे बड़ा मानसिकतब है परनिंदा न करना और निंदा करने से कभी कई मनत्सिद्ध नहीं होता इस पिरेड में बाहर का निकाना चाहिए जहां तक हो सके अपना ही यहीं का खाना चाहिए बाहर का तुम्हारे मन में आता होगा 9 दिन कैसे बिना महयगी के रहेंगे फटाओ कोई दिक्कत नहीं 9 दिन रहलो उसमें क्या दिक्कत रहें और संकल्प सबस्याद हमाथपुर्ण संकल्परी ठोते ही अपने इसमें साध कि जब में शक्तिया जाती है मंतर में शक्तिया जाती है तीन चीज़ों के ध्यान रखना है आप खाते क्या है आप बोलते क्या है और आप सोचते क्या है आप खाते क्या है बोलते क्या है और सोचते क्या है इन तीन चीज़ों पर ध्यान रख लिया तो फिर सही अर्थों में ये तब हो जाएगा जमीन में पैदल चले, बिना जूते के चले, उस से कोई फरक नहीं पड़ता है आप बहुत कम कपड़ों में काम करते हैं, हम तो गर्मी सहते हैं, हम तो धूप में चलते हैं यह बिमार हो जाएगा, लू लग जाएगी तरको, बत कर, यह तप नहीं है, असली तप है मानसिक, मानसिक तप करो, शारीर तप करना है तो आहार का नहीं मन कर लो, बस यह तुम लोग के लिए और एकदम एकजाम आने वाले हैं, इसलिए गुर्दय नवरात्री साद्मा को पुझ्जी वर ने गायत्री साद्मा बना दिया है, ठकान लगे, तो जब से पाठ पर आ जाओ, गाती चालिसा का पाठ, दुर्गा सब्शती का पाठ, नहीं तो स्वा मन प्रसंद भी होता है, उर्दुगामी भी होता है, यही नवरात्री है, और नवरात्री में सत्संग करना चाहिए, तो उसके लिए मैं मौझूद हूँ, सत्संग रोज कराऊंगा तुमको, वो सत्संग से तुमको मिलेगा, आज पर्थम दिन शेल पुत्री कर दिने, शेल पाशान है, भेटकर जोंकुरित होती है, वो पर्वत करन्या है, और पर्वत करन्या शेल पुत्री है, साधना के लिए संकल्पित होना आज के दिन, शेल पुत्री की पूजा है, तपस्वी, जीवन है तु संकल्पित, यह पार्वती का प्रकट्टे है, दुर्गा का प्रक पुत्री के रूप में, आगे चलके कई रूप आएंगे देवी के, जो 9 दिन तक 9 दिनों की चर्चा करेंगे, और 9 दिन तक 9 बाते करेंगे, आच जो प्रसंग है मित्रों, बहुत सुन्दर प्रसंग है, श्री राम मर्यादा पुर्शुत्तम है, उनने जीवन में समाज में मांदंड सम्यक सुरूप जीवन जीआ है सम्यक सही सही जीवन पुर्शोत्तम है पुरुष उत्तम पुरुष कैसा होना चाहिए उसका एक मांदंड रखा है एक सही मौडल रोल मौडल कैसा होना चाहिए जीवन में सद्गूनों का विकास कैसे हो उसका नमूना रखा है श्री राम ने चाहे परिस्तियां कितनी बदले पर श्री राम शाश्वत है कितनी परिस्तियां बदल जाए नीसाब जमाना बदल गया है आप कब की बात कर रहे हैं आज के जमाने की बात कर रहे हैं आज पिताजी हमें को डांड भी दें, पिताजी हमको किया दें, घर से निकल जा तो हम घर से नहीं निकलेंगे, पिताजी से कहेंगे, आपको निकलना हो तो आप निकल जाओ, हम नहीं निकलेंगे, आज का जमाना आप नहीं जानते हैं, कल्यू का जमाना है, हाँ कल्यू का ज नहीं होता उनका, हरी रृनंत जिन जिन लोगों के बीच में गया हमारा रामायन इतनी प्रश्लित है रामायन हमारे देश का प्राण है रामचर इत्मानस हमारे देश की उड़जा है उड़जा का केंद्र है रामचर इत्मानस पर्गुस्वामी जी का जो द्रश्टिकोन है उनके जो कथा शेलीव अनूठी है वालमे की रामायन वालमे की शीराम के समकालीन थे मैंने पिछले दिनों कहानी सुनाई थी तुमको वालमे की जी ने रामायन लिखी थी तो हनुमान जी ने जो लिखी थी उसके तुलना में उन्होंने छोटा मानते हुए मैंने बताया था नहीं को याद है तुमको एक कहानी सुनाई थी तो उन्होंने हनवान जी को पढ़वाई तो हनवान जी ने अपनी पढ़वाई उनको तो उन्होंने का आपके सामने हमारी रामायन को कौन पढ़ेगा तो हनुमान जी ने अपने सारे लिखे हुए जितने भी रामायन के पन्ने थे पन्ने यहने पत्थर पे लिखे थी उन्होंने पत्थर सारे फैंक दी है कुछ बच गए तो वो बचे हुए हैं वो एक ग्रंत के रुपे मौझूद है वालमेकी ने जो रामायन लिखी है वो शीराम के समकालीन थे वालमेकी हमारे एक रिशी भी है जिनको हम चर्चा करेंगे आज हम जिन रिशी की चर्चा करेंगे वशिष्ट रिशी की चर्चा करेंगे कल विश्वा मित्र की चर्चा करेंगे उसके अगले दिन भारत द्वाज की चर्चा करेंगे फिर हम बालमे की रिशी की चर्चा करेंगे फिर हम अत्री की चर्चा करेंगे फिर हम शरभवने की चर्चा करेंगे फिर सुतिक्षनी की चर्चा करेंगे फिर अगस्त की चर्चा करेंगे आठ दिन में आठ रिशे, इन आठ रिशियों के साथ स्री राम और इन के साथ ये रिशी, रिशियों की कताई बड़ी विलक्षन है, रिशियों का वर्णन, रिशियों का जीवन, रिशियों के जीवन से जोड़ना, अर्थात अपने जीवन को रिशित्तु से अभिपूरित क रखा उस समय भारत आस्था संकट से जूज रहा था धर्म को जिससे आज हम बेच रहे हैं आज के बारे में तुसी दाज ने लिखा है बेचे ही वेद धर्म दुही लेहीं लोग बाग वेद को बेचते हैं और धर्म को दोते हैं धर्म को दोदू कि उससे 5,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, धर्म को बेचे ही वे धर्म दूह लएं। धर्म उस जमाने में भी धर्म का शूट था। लोग धर्मे कथाई करते थे, कर्मकान करते थे, कराते थे, पैसा लेते थे। जनता निरक्षर थी। महराज जी कथा कर रहे हैं। वाँ वाँ क्या संदर बात है, वाँ भगवान राम चले जा रहे हैं। तो भगवान राम की कथा सुना दी। उस जमाने में संस्कृत की कथा सुनाने का प्रचलिन था। थोड़ी कथाई सुना देते, थोड़ी कहानी सुना देते। तो वालमी की नामाइन संस्कृत में कही जाती थी और भी कथा हैं सुनी जाती थी पुरान वरान भी सुनाय जाती थे पर गुस्वामी जी ने लोग भाषा में अवदी भाषा में इस कथा को लिखा ताकि लोग भाषा में जंजन की बीच में जाये ये एक बहुत बड़ा पुलेक्शन पुरुशार्थ था मुगलों का राज था और आजविवस्थी शाषन था अलग अलग ख्षत्रप अलग अलग ख्षत्रप यहने हर ख्षत्र का एक राजा हर ख्षत्र का सामन्त एक गाउं का एक राजा हुआ करता था एक गाउं से दूसरे गाउं तक पहुँच पाऊगे कि नहीं इसका भी अनिश्यता थी इतनी सुरक्षा नहीं थे होती थी लोग बाग डंडों डंडे वाले लाठी वाले लोगों को लेके चलते थे कुछ लोग जो बाद में बंदू का गई तो दुनाली लेके चलते थे धर्मांतरन हो रहा था और अकबर का उद्भव हो रहा था तो उस समय मुगलों का साशन था जबरदस्ती लड़कियों को उठा उठा के ले आते थे धर्मांतरन कर देते थे तो ऐसे में श्रीव राम चरित मानस उभर कर आई अराजक्ता के बीच आम जनता दुखी थी किस पर विश्वास करे किस पर विश्वास ना करे बड़ा मुश्किल आत्म विश्वास नहीं था ऐसे में आत्म विश्वास हिंता के जगत में तुलसी दास पैदा हुए उनका व्यक्तित्व उनका चरित्र इश्वर विश्वास के करण विक्सित हुआ इश्वर विश्वास उनके अंतर इतना ज़्यादा था ऐसा कहते हैं राम बोला उन्होंने मूँ से जन्म लेते ही राम का नाम लिया राम बोला विश्यम विदान था, खाने का ठिकाना नहीं था एक तासी थी, उस दासी ने उनको पाला और एक मातर सहरा राम थे, राम उनके आराद्ध थे हनुमान और स्री राम के माध्यम से उनका व्यक्तित्त जो है वो भक्त के रूप में डेवलप हुआ उनके व्यक्तित्त के एक भामतपूर अंग है हनुमान श्री राम कुशाग्र थे, विद्वान थे, बहुत बड़े लिखे थे जोतिष शास्तित है अर्धियन बहुत व्यापक था उनका द्रश्टिकून बड़ा व्यापक था यागर आप रामायन राम चरी प्मानस को पढ़ने की कोशिश करें हिंदी में तो आपको पता चलेगा उनके द्रश्टिकून कितना जोड़दार था कितना कशजब का था लोगों को एकी चोपय नजराती है सारी परेशानी है वो हमारा सुरेंद शर्मा है वो चार लाइना कहता है मालूम है कूँ सुरेंद शर्मा हाको ने सुनागी नहीं कभी को कभी दोर गवार शुद्र पशुनारी इसके वारे आपको क्या करें आपको क्या मतलब है बोले इसमें बागे तीन जगे आप है तीन जगे तो दूसरे लोग हैं पर चोती जगे आप है दोर आप है शुद्र पशुनारी शुद्र पशुनारी ये तो इनका एक्जिस्टेंस तो है पर शुद्धोर आप है ये जो तुलसिदाज जी की कथाओं तुलसिदाज जी की चोपाईयों में मर्म निकालने के जब कोशिश करेंगे तो पता चलेगा नीती चाष्ट्र, तत्व ज्यान, विचार विज्यान ने यहां तक कि वो बहुत ही विद्वान, वेदान्त के प्रकांट पंडित है और वो सारा पंडित उनकास में दिखाई पड़ता है और इसलिए शुरू में माफी मांग लेते हूं सबसे सारे दुष्टों से मैं माफी मांगता हूं सारे दुष्वनों से माफी मांगता हूं जो मेरी निंदा करेंगे उनसे ही माफी मांगता हूं और उनसे मैं हाज जोड के विंती करता हूं कि करपा करके मुझे राम चरित लिखने दे मेरे इस काम में व्यवधान न डाले कोई कि मैं भगवान राम का ध्यान करके लिख रहा हूँ और मुझे किसी तरह का disturbance न होने पाई इसलिए सबसे पहले मुझे उनको प्रणाम करता हूँ जब कोई आता है एक भला मानस आता है तो पहले कोतवाल साब को प्रणाम करने जाता है कोतवाल साब को इसलिए प्रणाम करने जाता है कोतवाल साब कोई अच्छे काम में डिस्टर्ब न करें हम यग्य करने जा रहे हैं प्रणाम करने जा रहे हैं क्या जूरूत है कोतवाल साब को इसलिए confidence में लेना जरूरी है कि कहीं disturb न कर दें अपने काम में आके ये क्या कर रखा है ये क्या बचा रखा है तो यग में से दुवा फैला रहे हो ये क्या कर रहे हो तो ऐसे दुष्टों को सबसे पहले control में किया है तुसी दाजी ने बहुत चतुर हैं बड़े विद्वान हैं वो पूरी कथा में चार तरह के मनोरम घाट बताये थे तुमको याद है मिन तक की नहीं याद है कई लोग जो है नए हैं उनको शायद याद नहीं होगा स्री राम कथा के चार मनोरम घाट चार मनोरम घाट में राम कथा मंदा किनी राम कथा मंदा किनी मंदा किनी की नदी की तरह से पावन है इसमें चार सुन्दर घाट है पहला घाट है तुलसिदाजी और संतसमुदाए और आम जन पहला घाट इस पे जो सनान करता है उत्तर जाता है ये घाट कहां पर है ये है हमारे मुलाधारक्षट्र में हमारे यहाँ पर इस शित्र में सूरी चक्रबी हमारे शिरीर में मतलब राम चरित मानस कंडलीनी यागननका एक बहुत बड़ा विदान दूसरा घाठ उन्हें ने बताया है कि दूसरा घाठ जो है वो है आपके उस संबाद में जिसमें की काग भुशंडी और गरूर का संबाद हुआ है काग भुशंडी और गरूर का संबाद जो हुआ है वो हर्दर चक्र में हुआ है ये दूसरा घाट तीसरा घाट आग्या चक्र में भारत ब्राज और याग्यवल का संबाद और शुव और उमा का समभाद ये चोथे घाट पे हुआ है ये चार को जो समझ लेता है चार को जो आनन जो ले लेता है वो तर जाता है मैंने दो साल पहले कथा कही थी 2010 में 2014 में कही थी तीन साल पहले फिर से सुना दूँगा कभी तुमको तुमको आनन्द आ जागा, एक ही दिन में सुना दूँगा मैंने एक ही दिन में सिड्नी में भी कही है और मैंने एक ही दिन ब्रिज्बिन में भी कही है, मैं तुमको एक ही दिन में सुना दूँगा, एक ही क्लास में तुमको आनन्द आ जागा कि राम सिर्थ मानस को पढ़ने का तरीका क्या होता है चारों चक्रों के जागरन आग्य चक्र अनाह चक्र नीचे से उठता है और उपर जाकर सहस्तार को जागरत कर देता है ये राम कथा जो है इसमें सभी रिश्यों की कथाओं का समावेश सबी रिश्यू करते जिनका नाम मैंने लिया भगवान हनुमान जी को तुसिदाजी लाए अपनी कथा में उन्होंने कहा कि देहबल के बिना आत्मबल विक्सित नहीं हो सकता तुसिदाजी के बारें बहुत कम लोग जानते हैं कि वो पहलवान थे बहुत बड़िया उनकी व्यायाम शाला थी वे सुबे से शाम तक उसमें कसरत करते थे उनकी उस व्यायाम शाला में जैसे हम सुनतें ना कि मल्ल शाला और किन किन कि मल्ल शाला है वो कौन सा हमारे यांसे जो हुआ है सत्पाल मारा है और चंद की राम गुरु हनमान, उनके गुरु हनमान थे और उन्होंने चंद्गी राम को पहलवान मनाया आजकल पहलवानी एक तरफ रे गई है क्योंकि उसमें पहलवानी के साथ जुड़ा हुआ था देहबल, आत्नबल, मनोबल, मनोबल, आत्नबल और चरित्रबल पहलवान को वर्जित था कि आप अपने चरित्रबल को नहीं खोएंगे क्यों उसमें शरीरबल अगर मजबूत रहा तो तुलसिदाजी पहलवान भी थे आखाड़े की अधिपती भी थे और देहबल, चरित्रबल, आत्नबल क्योंकि हमारे उपनिश्द में लिखा है बलम उपास, बल की उपास ना करो, बल की उपास ना करो इसे सीकडी से मरियल से घुमते रहते हो, ताकत है नहीं, ज़राज सा कोई चाटा मारे नीचे कर जाए तो, करकर रोनी ये क्या है, थोड़ी थो तो कम सकम शरीर वल रजित करो और कुछ नहीं, प्रग्या योग करो सुबह से लेकिशाम तक मुका जब भी मिले, पाँच प्रग्या योग कर लिया करो, दंड मत लगाओ और बहुर कुछ मत करो, इतना हमने तो फिर कोई बिमारी नहीं होगी तो उनको जबरस्ति फालतों में पच्छास तारी के परिशान ही नहीं होगी पर देहबल के साथ-साथ आत्नबल, मनोबल, आत्नबल और चरित्रवल, ये आदमी के जीवन में आना चाहिए वालमे की रामाएट में एक प्रसंग आता है जिसमें अगस्त कहते हैं कि बली और दशानन दो सबसे बड़े बलशाली थे किसी जवाने में बली और दशानन रावण इन दो दोनों को ऐसा माना जाता है कि बहुत मजबूत थे ने बली ने तो किया किया था रावण को अपनी पूछ में बांध करके पूरी धर्टी पे गुमा दिया था बली ने और उसी बली को भगवान रावण ने मारा पर ऐसा कह जाता है कि इन बली और दशानन से भी जाना बलशाली उस जमाने में थे हनुमान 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 को साकार बल का परतीक बना जाता है मरुत तुल्य वेद वेगम पवन के समान वेगवाले और देबल तपो बल ज्ञान बल भक्ति बल विचार बल के धनी यह सभी बल उनके अंदर थे देबल हनुमान चिर्युवा है परमपुजी गुर्देव ने कहा है तुम कुछ नहीं कर सकते तो तुम हनुमान मन जाओ यह गुर्देव का जुए नहीं है तुम लोग ने पढ़ा है इसको परमपुजी गुर्देव की हम से अंग अवियोवों से अपेक्षन इसमें लिखा है इसमें लिखा है कि साधन योगिता शिक्षा आदि की द्रश्टी में हनुमान उस समदाएं में अकुंचन थे उनका भूत काल भगोड़े सुग्रिव की नोकरी में भीता था पर जब महती शक्ती के साथ सच्चे मनों पूर्ण समर्पन के साथ लग गए अब यह सुनना आप लोगों में से प्रत्यक से एक ही आशा और अपेक्षा है कोई भी परजन हनुमान से कमिस्तर कनो minimum qualification in words of गुर्देव is हनुमान हनुमान से कमिस्तर कनो अपने कर्टब तो में कोई भी अभी मिस्तर हचर पीछे ना रहे हनुमान बनने से पीछे ना रहे अब हनुमान बनने का मतलब यह नहीं होता है कि पूछ लगा लो पीछे और पूछ लगा कि घूम रहे हो क्यों भाई साब हनुमान गुर्देव ने कहा है कि हनुमान बनना है हम लोग जब हम लोग जब शांतिगों में नहीं नहीं आये थे मतलब 78-79 के बाद बता रहा हूँ तो एक एक को मंग आई उसने पूछ पीछे बांधी और तीसरी मंजिल जिसको आज हम गुर्देन बनाई था जस जस नहीं बनाई था कश्यब जमडगनी अत्री जहां पर वो हैं अपने शिवलिंग बने वे उस वाली बिल्डिंग में उपर चड़ गया और जै श्री राम करके उपर से कूट पड़ा दोनों पाउं की हड़ी तूड़ गई यादे संधीव आपको ऑजनों पाउं की हड़ी तूड़ गई उसकी आप उसको फिर प्र रिपे़ करने आपड़ा प्लासटोस injon लगाना पड़ा अईसा हनुमान नहींipe हरुआ है हनुमान का बल हनुमान का वेग विनोगा ने का चरी उवाए हनुमान कभी बुड़े नहीं होते राम भक्त हनुमान का मरियादा पुरुशत्तम का प्रसंग उन्होंने हाइलाइट किया है वालमी की रामाइन में भी ये आया है जहां उस यूग में परंपरा थी शादे कितनी ही क्यों नहों जमीदारों को ठिकानेदारों को लिवर्टी थी मतलब मुसल्मानों को नहीं अकेले जमीदार ठिकानेदार नहीं कितनी शादे करते थे इस्त्रियों की कोई मरियादा नहीं थी ऐसे में तुलसी ने एक हनुमान के रूप में और एक Shri Ram के रूप में एक चरित्र का आदर्ष सामने रखा चरित्र ऐसा होना चाहिए Shri Ram का चरित्र होना चाहिए अभी मैं Brisbane में मुझसे एक ने उठके प्रशन पूछा ये ड़क्टर सहम आप बहुत अच्छी अच्छी बात कहते हैं आप कहते हैं कि भगवान, Shri Ram, मरियादा, पुरुशत्तम थे, ये थे, सब थे पर देश्रत की तीन रानियां क्यों थी देश्रत की तीन रानियां दिखाई पड़ती है और Shri Ram नहीं दिखाई पड़ते हैं जो सीता के साथ संकरश करते हैं लगवान में जाते हैं, वो नहीं दिखाई पड़ते है दश्रत जी पहले देख रहा है राम जी को नहीं भी लावारती है दश्रत जी को देखने के पीछे भी फिलोसोफी है वो मैं नहीं उनको समझाई पूरी कि दश्रत ने राज जीतने की प्रतिसपर्धा, उसमें राजी जीते जाते थे, राजी जीतने के साथ महा की रानी की भी शादी कर दी जाती थी तो विदर्ब की रानी सुमित्रा, 36 गड़ की कोशल लिया और यहां की केकई देश की केकई उनकी जीवन में आई, तीन रानिया तीन रानिया से कोई फ़र्गıld भग्वान शीराम ने तो एकी आदर्श रखा, मरियाधा Пरशवत तम हमें किसको रोल माडल बनाना दर्शत को बनाना की शीराम को बनाना है शीराम को बनाना है तो बूस देखो न रोल माडल को देखो न तु उसको क्यों देखते हो ऐसी अधिरंजीत बातें क्यों करते हो तो सब लोगों ने उस वेक्ति को धिका रहा कि ऐसा प्रश्ण क्यों पूछा राम चरित मानस के प्रती अशद्धा नहीं पेड़ा करने चाहिए ऐसे में तुलसी ने हनमान और श्री राम को चरित्र बल के आदश के रूप में रखा सादक केसा हनमान जैसा शद्धा केसी हनमान जैसी उपास केसा श्री राम जैसा कोई सुआर्थ दर्प गमंड किछ कुछ भी नहीं मुझे आपकी सेवकाई चाहिए और कुछ नी चाहिए मुझे आपकी सेवा करने का मुका मिले ऐसे भगवान राम और भगवान हनमान जी का जीवन सामने रखा रिशित को सवरक्षित पोशित करने वाले और उससे पोशित होने वाले श्री राम को तुलसी दाजिन रखा इभूमिका बनाई मैंने आज आप भूमिका के बात चलते हैं प्रसंग आज का तुलसी की कथा में रिशियों का बड़ा महत्व है इस कुल में रिशियों की पूजा होती थी रासिहासन रिशियों के चर्णों में जुखता है सबसे बड़ी बात यह है कि रासिहासन में राजा अभी आसमान में और अभी तक चमकता है उसके शीर्श पर हैं वशिष्ट है उन वशिष्ट की हम बात कर रहे हैं रास्यासन सूरिस उत्पन वंचवाला इश्वाकु कुल मनु रगु दिलीप के कुल में शीराम जन में जहां पुन्य संचे बढ़ता जाता है धर्म जहां बढ़ता जाता है वहां आतारी पुरुष आते हैं महां माना हुआते हैं जैसे स्वाइज मिवेकांद का भी कुल के बारे में पता चलता है कि उनके कुल में पुन्य बढ़ता चला गया तो वहां मिवेकांद जन में राम करश्न परमहंस के कुल में भी इसी तरह से बात आती है इसी तरह से परमपुजी गुर्देव के कुल में भी बात आती है परमपुजी गुर्देव के पिता जी, पिता जी, दादा जी सब को सब बहुत ही उनके दादा जी तो ऐसे थे जो वेरागी हो गए थे इतना विलक्षन विवरन है मित्रो कि जिसे पता चलता है कि पुर्ण संचित होते होते अवतार के जन्द मूर लेने की प्रक्रिया बल्चारी हो जाती है भगवान महीं प्रकट होते है और वही कुल था जिसमें शीराम आ सकते थे जहां भगीरत है दशरत है महीं शीराम आ सकते है जहां रगू है जहां दिलीप है महीं शीराम आ सकते है पर इन सम्में में सबसे शिष्ट क्या इन सम्में इन सब को मोटिवेट करने वाले रिशी का नाम है वशिष्ट वो वशिष्ट है शुरू से आखिर तक मौजूद है शीराम तक मौजूद है शीराम के बाद लवकुष के जमाने में वो सोब देते हैं दूसरे को और उसके बाद वो स्वेम विराम ले लेते हैं पर वो अस्त नहीं होते हैं उपर जाके विराजमान हो जाते हैं तो वशिष्ट महानता को गड़ा किसने महर्शी वशिष्ट ने इस कुल को भूशित किसने किया पोशित किसने किया महर्शी वशिष्ट ने सद्गुन संपन किसने किया महर्शी वशिष्ट ने वशिष का वर्णन वेदों में हुआ है मंतर दरस्टा है रिशी है और रिगवेद के सात्यों मंडल के 104 सूत्र इनी के उपर है पित्रों मैं अगर बताना चाहूं तो वशिष्ठ का वर्णन जो है इसमें आता है कि वशिष्ठ जो है इनका वर्णन रिगवेद के सप्तम नवमंडल के निक सुत्तों में प्राप्त होता है इनके द्वारा लिखे गए मंत्र यजुरुवेद, सामवेद और अथरुवेद में भी है वशिश को मित्र और वरुण का पुत्र माना जाता है इसलिए इनका नाम है मैत्रा वरुणी वशिश्ट, मित्र और वरुण ये दो हमारे बहुत उच्यस्तरी देवी शक्तियां है जस्ट लाइक पवन देवता, इंद्र देवता इस तरह से ये मित्र और वरुण है, इन दोनों के ये पुत्र माने जाते है पर वैसे ही ये ब्रह्मा के मानस पुत्र है ब्रह्मा के मानस पुत्र है और यजुवेद और अथरवेद में के वल वशिश्ट नामी प्रयोक्त किया गया है पन्तु मैत्रा वरुणी वशिश्ट, इनको सबसे प्राचिंतम रिशी माना जाता है वेदों, पुराणों, रामायन, महाभारत, आजी सभी धर्म गरंथों में इनका वर्णन मिलता है मैं और बातें मताओंगा इनके बारे में मर्शिवशिश्ट सारे सुत्रों के, चारों वेदों के कई सुत्रों के रचईता है एक बार इनका शरीर छूट गया था, ऐसा कहते हैं शरीर छूट गया था तो मित्रों वरुन ने अपना शरीर का अंश इनको दिया इसलिए इनको मैत्रा वरुन कहा जाता है योग विद्धिया ब्रह्म विद्धिया के आचारे हैं शाष्ट दर्शन के पारंगत है कर्मकांड का विशिश ग्यान है उनको रगोकुल के पुरोहित है मातर कर्मकांड वाले पुरोहित नहीं इनसे जब कहा गया कि तुमको पुरोहित बनना है रगोकुल का तो इन्होंने कहा ये पुरोहिर बनना मैं नहीं चाहता ब्रमाजी ने कहा वाथ्थ तुम्हें श्वाकू कुल का पुरोहित्य स्विकार कर लो किन्तु उसे अतियंद निंदित समझ के जैसे किसी कहा जाए कि तुम्हें इस मंदर के पुजारी बन जाओ या तुम इस कुल के पुजारी बन के पिसेवा करते रेना तो उन्हें कहा यह तो छोड़ा काम है निंदित काम है उन्हें मना कर दिया शाष्टों में पुरोहित का पत ब्राह्मन के लिए श्रेष्ट नहीं माना गया है जिसे धन का लोब नहो विशेभोगों की इच्छा नहो वो भला क्यों पुरोहित पत स्विकार करेगा पुरोहित क्या होता है धन पर जीवित रहता है विशेभोगों पर जीवित रहता है और उसको बहुत सारा सामगरी में मिलती है तो उन्होंने कहा कि मुझे नहीं चाहिए मैं नहीं चाहता पुरोहित पद बटब तुम्हें ऐसा क्यों कहते हो प्रमा जी ने कहा प्रमा जी ने कहा तुम्हारे इस माध्यम से इसी वज्श में श्री राम का प्रादुर्बा होगा जिनके दर्शनों के तुम्हें उत्कटब इलाशा है तुम्हें इस कारे में लावी हिलाव है हानी नहीं तुम अपने आराद शीराम जी की गुरू का गौरोशाली पत पाकर कतार्त हो जाओगे तुम्हाना मनौरत सिद्ध हो जाएगा पुरोशे की बात सुनकर पीताजे की बात सुनकर महरशी अत्यन प्रसंद हो गए ताथ समस्त योग साधना यग्यतान स्वाध्याय जब तब तीर्थ जित्ते भी शुप कर्मे हैं उन सब का फल एक मत्र भगवत प्राप्ती है जब वो सुरिकूल के आचारे तो में मुझे मुझे मिलने जा रहा है और मुझे अगर वो प्राप्त होता है तो मैं इस से बड़ी क्या बात हो सकती है पुरोशे का मतलब क्या होता है मित्रू जो पूर्व से जान ले कि भविश में क्या होने वाला है हम राष्ट के को जागरत जीवन बनाने वाले पुरोईत है जो एक कदम आगे रखकर चलता है पुरोईत आज की पुरोईतों ने परिभाषा बदल दी है पुरोईत उसको कहा गया है जो दान नहीं लेता परिग्रह नहीं करता जो इखटा नहीं करता उसे रजोगुन परी नहीं है पर सत्वगुणी है आज वो कुल के साथ में रेना चाहते थे पर ब्रह्मा जी ने कहा तो उन्हें स्विकार कर लिया इश्वाकुवेंश का और इसी करण पुरहित कहला है उन्होंने दिलिप आपको याद है दिलिप की कता याद है गौ की सेवा की वशिष्ट के कहने पर दिलिप ने तो उसको रगु पेदा हुए अब रगु जो है वो इसी रगु कुल रीती सदा चली आई उन्हीं के नाम से रगु कुल रीती सदा चली आई प्रान जाएं पर वचन न जाएं ये पूरा उपर से चला रहा है कुल अज से लेकर और उसके बाद दिलीब से लेकर रगु से लेकर सारा कुल रगु ने लोग इतकरी सर्वस्थो का दान दे दिया वो चक्रवरती समराग थे पर जोपड़ी में रहते थे एक कहानी छोटी सी अंतर कता कोट सिनामत ब्रह्मचारी आए और उन्होंने कहा मैं गुरुकुल के लिए धनी खटा करना चाहता हूँ गुरुकुल के लिए मुझे धन चाहिए मुझे आपसे पैसा चाहिए आप राजा हैं पर आपसे कैसे मांगो आपने तो सरो में दिया के कर दिया आपके ही पास कुछ नहीं है तो मैं आपसे क्या मांगो तो उन्होंने कहा कि तुम चिंता मत करो मेरे पास कुछ नहीं है मैंने कुछ नहीं रखा, मैंने सब दान दे दिया और मैं रखता भी नहीं हूँ, संग्रही भी नहीं हूँ मैं तुम्हें पैसा दूँगा, तुम्हें सामगरी दूँगा, तुम्हें कितने चाहिए मैं चालीस हजा स्वर्ण मुद्रा चाहिए तुम्हें कुबेर से कहा, इसको चालीस हजा स्वर्ण मुद्रा दे दो और आप स्वाभावी ग्रूप से देते हैं, या मैं धनुष उठाओं, शत्रित है, अगर आप नहीं देंगे, तो मैं आप पे लड़ाई कर दूँगा, आपके उपरे मोर्चा लड़ा दूँगा, पुरे-पुरे चड़ा दूँगा, आकबन करूं, तो उन्होंने कहा कि यह नहीं देंगे, क्या कर लोगे, तो उन्होंने धनुष की क्यों टंकार की, ऐसा कहते हैं, धनुष की टंकार सुनकर, कुवेर दहल गए बुरी तरह से, उन्होंने कहा कितने चाहिए बहें बताओ, चालीस हजार स्वाण मुद्रा, नहीं नहीं और ज्यादा बरस गई, और ज जितनी जरूत थी, कोउस ने उतनी ले ली, बाकी यह नहीं कि रिजर्व में रख लो, शायद कोई उन्विस्टी बनाने के काम आ जाए, कहीं कोई काम आ जाए, नहीं, पैसा नहीं लिया, पैसा एक्स्टर नहीं, जितनी जरूत थी, उतनी, और धन के व्यवस्ता हो गई, लोग दोनों को नहीं था, ना कोउस को, कोउस मुनी को, और ना रखो को, ऐसे पोशित कुल में मनुशत रूपा ने दर्शत कोशलिया के रूप में जन्म लिया, ऐसे कुल में, भगीरत का कुल, दिलिप का कुल, रखो का कुल, उस कुल में मनुशत रूपा ने तब किया, और भगवान ने दर्शन दिया, तो भगवान का दर्शन देखकर ही, भगवान को देखकर ही मोहित हो गए, वरुने कता भगवान, आप जाये आप जैसा पुत्र मिले, हमारे तप का एकी फल मिले, तो भगवान तुलसिदा जी केता है, आप सरी से खो जा कहां जाई आपके जैसा, मेरे जैसा कहां मिलेगा मैं अपना जैसा खो जूँँ, कहां मिलेगा मेरे जैसा कहीं नहीं मिलेगा मैं ही पुत्र बनूँगा, मैं ही तुम्हारे आउँगा मैं ही तुम्हारे आउँगा, तुम जब कि कठा के साथ दश्रत की एक पुत्री होई शान्ता जो राम की बड़ी बहन थी शान्ता को दश्रत ने गोद दे दिया पडोसी राज्य में अर्य तुम लोगों को शाहिद एक कहानी मालूम है कि नहीं मालूम कुश लोगों को आप आप सोसी राजी थे, राजा थे, उनको गोद दे दिया, कि आप इसका पालन पोशन कीजिए, आपको कोई संतान नहीं है, आप ऐसका पालन पोशन कीजिए, हमको तो वरदान प्राप्त है, हमेशन मिलेंगे, पुत्र मिलेंगे, या पुत्री मिलेगी, जो भी मिलेगी, फिर से मिल आप इसको ले लिए, वशिष्ट से कहा, आप कुल गुरू हैं, पर वंच का विस्तार कैसे होगा, इसका बताइए, समय आने पर पुत्र होंगे, तुम चिंता मत करो, उनी का सिक्षन करने के बाद मैं अपना पत छोड़ूँगा, वशिष्ट ने कहा, गोले, इसके बाद मेर पुत्र पाराशर मेरा दाईत तो समाह लेंगे, यहां मेरा फुल स्टॉप होगा, मैं आपके पुत्र की पतिक्षा हूँ, समय आ चुका है, राज ये विस्तार हैतु शादियां होती थी, दश्रत की तीन शादियां होई, जैसे मैंने बताया, समित्रा विदर्ब की, कोशल यग्य करना पड़ेगा, शान्ता की कथा बाद में लओंगा मैं, शान्ता बीच में आएंगे अभी, शंगी रिशी सबसे अध्भूत है, और विभंडक रिशी के वे पुत्र हैं, वे ही यग्य कराएंगे, वे यग्य कराएंगे, पुत्रिष्टी यग्य कराएंगे, तो निश्यत रूप से आपकी हाँ बालक होगा बालक होगा इसको फिर तुज़िदा जी कहते हैं अपने उसमें भाशा में बालकान जो है यह बड़ा विलक्षन है इसको तुम लोग कई पढ़ना तो आन्द आ जागा तुमको आपक जागा दो देना मेड़की है आपकी कहाँ होगा है से ना जी नालक जागा ऎकामेड़की हुआ आपको पहो प्र zeepरीक कोibl't aina, ऋड़िक कहा ुट वह ए pos Щ फ में होगा है स्थावपकी को तुमकी की बुमकी का शया पालकी करो भपको मुझे वह मिल नहीं रहा है इतना सुन्दर है वो कि जहां पर उन्होंने वर्णम किया है कि यह जो मैं बताता हूं इसके बात सुनाँगा तुम को यह बहुत अच्छा चंद भी है वो भी सुनाँगा तुम को तो वही यग्य कराएंगे शंगी रिशी कराएंगे पर हम तपस्वी थे विभांडक रिशी के कोई पत्नी नहीं थी पर एक अपसरा के कारण शंगी रिशी पैदा हुए थे उन्होंने शंगी रिशी को ऐसे डेलोप किया कि उन्होंने कहा कोई जूकेशन में नहीं पढ़ जाये चक्कर में यह जलो है इस्त्री से दूर रखा इस्त्री से दूर रखा उन्होंने टपस्या के सभी गुण सुखाए सिखाए पुत्र को और शंगी रिशी को अपने आश्रम में रखा उनको यह भी नहीं बताए कि को इस्त्री नाम की कोई चीज होती है और उनको मालूम था अरिदमन को कि हमारे शेत्र में वर्षा अगर होगी तो वो किवल शंगी रिशी के आने से होगी शंगी रिशी आएंगे तो वर्षा होगे कि उनके तब बहुत विकट है शंगी रिशी ने जीवन में कभी भी नहीं देखी युवा हो गए नगरवदू ने कहा राज्य पर संकट है तो हम जाएंगे और हम जाकर के सुन्दर ब्रह्मचारियों का वेश बनाया अब तो लोग भी लड़कियां जब नाटक करती हैं तो लड़कों का वेश बनाती है उन्होंने भी लड़कों का वेश बनाया जटा जूट पहन लिए और सब कुछ पहन करके आए और उन्होंने कहा पता लगाया कि कब-कब बाहर रहते हैं वेभांडक वेभांडक रिशी थोड़े दो दिन के लिए बाहर कहीं गई हुए थे उन्होंने कहा ये दो दिन का समय सबसे बढ़िया तो नगर वदूजी हो थी उसने का हम सेक्रिफाइस कर देंगे जादा जादा शाप मिलेगा तो हम मर जाएंगे और क्या होगा पर राजी के हित में राजी में वर्शा हो कम से कम कुछ नहीं तो दस-पंदरा साल से पानी नहीं गिरा था लोग भुके मर रहे थे उन्हें प्रणाम किया बोले आप कहां से आये हैं हम गुरुकुल से आये हैं तो आप लोग क्या हैं हम भर्मचारी हैं हम तपस्या कर रहे हैं पर एक बात आपसे अन्रोद करते हैं पिताजी से हमारे बारे मत बताना हम आये थे आपसे मिलने पर आपकी आवाज बड़ी मीठी लग रही है बड़ी कोमल सी लग रही है ऐसी क्यों है तो उन्होंने कहा कि हम जहां रहते हैं वाँ फल इतने मीठे होते हैं कि उसको खाने से हमारी आवाज ऐसी मीठी है आपका शरीर मेरे से अलग है कुछ ऐसे क्या बात है ब्रिस्ट का उभार दिखाई दिया होगा उनको तो उन्होंने कहा कि एसा है हम लोग प्राणायम जादा करते नहें तो प्राणायम करने से हम लो उनको कहい इस तरह से तो कर्णियन्स हो गए शंगिरीशी कन्वेंस हो गए उन्होंने कहा कि हम आपके लिए कुछ चीजें लेके आए गुलाब जामून लाए हैं हम आपके लिए बहुत सारे फल लाए है यह फल तो हमारे नहीं होते मैं तो यह फल खाता हूँ, सेव खाता हूँ, हमरूद खाता हूँ ना रंगी काता हूँ देखिए ये फल तो आप रोज खाते हैं पर हम जो फल लाए इनको आज खाके देखी गुलाब जाम उन लाए थे कचोड़ी लेके आए थे समोसे लेके आए थे उनके लिए आप शंगी रिशी जो है उन्होंने जब खाये ये फल आप क्या होते हैं हमने तो आज तक कभी खाये नहीं हमारे तो पिताजी ने कभी खिलाए नहीं पूरी पक्वान सब खिलाया आप हमारे आश्रम में चलिये न आप हमारे आश्रम में चलिये हम पिताजी से पूछ के चलें पिताजी कहते थे कि इस्त्री से नहीं मिलना चाहिए आपके इस्त्रीयां तो नहीं है आपका शरीर इस्त्री से भिन है ना पका और जो आपने हमें खिलाया फल खिलाया ना देखे कंद मूल खाएं आपने इसलिए आप कंद मूल के अलावा कुछ नहीं मालूम, यह उपर से टपकते हैं, गुलाब जामूर उपर से टपकते हैं, हमों से उपर से टपकता है, काचोड़ी उपर से टपकते हैं, यह सब आपके नहीं लगे न, यह हमारे लगे, आईये तो सही हमारे आज चलिए, विचारा ने कभी इस्त्री देखी नहीं थी मुर्ख बन गया विचारा शंगी रिशी मुद्दू बन गय क्यों इस्त्री तो इस्त्री होती है बना सकती है किसी को भी खिला खिला के कुछ भी कर सकती है तो उन्होंने इस्त्री ने कहा कि हम विशिष्ट साधना कर रहे हैं और हम चाहते हैं कि इसका विशिष्ट परिमारजन कर लिया जाए शरीर स्वस्त रहे, सुन्दर रहे इसलिए हम लोग जो हैं ये कंद मूल के अलावा ये चीज़ें खाते हैं आप भी इनको खाईए आप चलेंगे ना तो बोले देखी पिता जी कल आजाएंगे, कल के पहले हमको छोड़ दी जगें हम चलते हैं आपके साथ, आप बहुत अच्छे लोग हैं बड़े अच्छे चीज़ें खिलाएं को लाप जो हम तो बहुते स्वातिश थे शरंगी रिशी ने पहली बार जीवन में खाये जिसने कभी जीवन में कुछ नी खाया, उसको कितना अच्छा लगा होगा शरंगी रिशी ने जैसी प्रवेश किया, अरीदमन किया उनके राज में प्रवेश करते घंगोर वर्षा होने लगी और उनका तब का प्रभाव था एसे शरंगी रिशी जिनके अंद प्रवेश करते ही वर्षा हो गई वेबहांड़क को पता चल गया मेरे बैटे कोई ले गए यहां से शरंगी को मेने तपस भी बना का इखटा किया था और इतना बड़ा किया था तो ये उसी को लेकर आया तो उन्हें फिर आये कृद्ध होकर चिला कर कौन-कौन थे किस-किस ने क्या किया ये किया तो राजा भी आया, नगरवधू भी आयी, सब लोग आये सामने, उन्हें कि हम प्रजा के लिए किया, हम शंगी रिशी को, हम पतन क्यों नहीं ले जाना चाहते थे, हम शंगी रिशी के तब का प्रभाव से, हम यहां वरशा करना चाहते, विसे तो नहीं आते, क्योंकि आप शंगी रिशी से हुई, विमांडक ने, जो उनके पिता थे, उन्हें संसार का उपदेश दिया, मर्यादाएं दी, और कहा तुम्हें किस लिए जीना चाहिए, तुम्हें एक आदर्श, पति-पत्नी का जीवन कैसा होना चाहिए, इसका कैसे जीना चाहिए, अब तुम उस यह काम अंजाने में किया है, इसलिए तुम पर दोश नहीं लगेगा, वशिष्ट ने कहा, शंगी रिशी से यग्ज कराएंगे, पुत्रिष्टी यग्ज कराएंगे, और पुत्रिष्टी यग्ज से जो प्रसाद मिला, वो प्रसाद बाटा गया, तीन रानियों में बाट पुत्र काम शुभ यग्य करावा पुत्र काम पुत्र कामेश्टी यग्य इसकरान था पुत्र कामेश्टी यग्य पुत्र की कामना से अब यह आज दुनिया में क्या हो गया है कि आज भी पुत्र काम के लिए पुत्र की कामना के लिए यग्य होता है चाहे वो female pesticide हो रहा हो situación कुछ भी हो रहा हो पुत्र की कामना आगर पुत्रियां नहीं होगे तो पुत्र क्या करेंगे बचारे आज को आश शादी शुदा नहीं रहेंगे कोई भी शादी नहीं हो, किसी की शादी नहीं होगी तो यह पुत्र की कामना जो है यह उस जमाने में थी और आज भी है और उसके चक्कर में पुत्रियों को मारते हैं गर्व में लड़कियों को मारते हैं कितना नीच काम का हम लोग करते हैं यह आज का यूग है और उस यूग में पुत्र कामिश्टी अग्य किया गया गुर्कुल की शिक्षा दी गई और आपको मालूम है चोपाई अल्पकाल विद्या सब आई अल्पकाल में भगवान राम को पराने की जुरूत नहीं पड़ी मिट्टी का पार्थिव शरीर था सादक शरीर बन गया इसलिए अउतार को तब करना पड़ता है शक्तिया परकट होती चली जाती है किशोरावस्था में एक बार शरी राम को प्रखर वیराग्य परकट हुआ बहुत जादा वेराग्य हुआ इतनки जादा वेराग्य हुआ कि उनल्ड़ राजपत का त्याग कर दिया उनके लिए शिक्षा की वियुस्ता में करता हूँ वशिष्ट ने शीराम को बच्पन में बालिकाज शुरू से लेकर रगू से लेकर के सारे वश्च का पोशन करते करते शीराम के अउतरन की प्रक्रिया को करने के बाद शीराम का पोशन किया और उनको वन में ले गए वन में ले जाकर उनको शिक्षन दिया वेरागी का और जो सबसे बड़ा गरंथ है वेरागी का, मैदान्त का योग वशिष्ट उसके शिक्षा दे योग वशिष्ट, वशिष्ट के द्वारा कहा गया शिष्टतम करन्त है विदान्त का और ये उन्होंने सुनाया उनके युवावस्था में कई लोग गलत बताते हैं कि यहाँ पर जो देव प्रयाग है यहाँ योग वशिष्ट कहा गया था और भरत मुनी बरत ये मुनी किरेती में भरत को तब करने को मुवान पर स्थाश्रमों का मिला था गलत है यह आयोध्या के जंगलों में भगवान शीराम को तब कराया और उनको मुम्विद्या सिखाई और योग और वेदान्त के अधिकारी बन गए योगवाशिष्ट वेदान्त इस पर PhD हुई है बिकनलालात्रे की अपनी ब्रह्मवचस की लाइबरेरी में किताब है बिकनलालात्रे की योगवाशिष्ट योगवाशिष्ट की कथाएं इस पर गुर्देव ने बहुत बढ़िया लिखा है गुर्देवन ने किताब पुस्तक लिखी योग वैशिष्ट, वो बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर है वेदान्त का मक्त बहुत पिर तुने ग्रहस्त आश्रम से पूर्व रहस्त आश्रम में से पूर्व तुमको भ्रहमुवित्ता बनाना चाहता हूँ और वशिष्ट की क्रपा से ही वो बने योग वशिष्ट की जब चर्चा हो रहे थी उसी समय स्री राम का दूसरा चरण चालो होता है जब राक्षिसों का आकर्मन होता है वे तो राक्षिसों का आकर्मन जब होता है तो राक्षिसों का आकर्मन के लिए विश्वमित्र का आग्मन होता है विश्वमित्र रिशी कल हम चर्चा करेंगे विश्वमित्र रिशी की चर्चा आज थोड़ा सा वशिष्ट की बारे में बताने का और मने थोड़ा सा यह वशिष्ट ने क्या क्या किया सबको भक्ति करने को उपदेश दिये भक्ति का जादन सुगन था उन्होंने राम से कहा प्रभो आप सोचिए कि अपने शिश को शी राम को प्रभो करके सुचित करते थे प्रभो कर्म कांडादी अन्य साधनों से साधक का ज्यान जनित मल का अंदकार दूर नहीं होता उत्तर कांड में ये वर्णन आया है आपके चर्णों की अनुराग परक भक्ति ही हर्दे ग्रंती और हर्दे के मल को दोने में सरवता समरत हो सकती छूटई मल की मलई के धोये ग्रत की पाव कोई बारी भिलोये क्या जिसे मेल से क्या मेल छूटता है जल के मतने से क्या कोई घी पा सकता है वैसे ही हे रगुनाज जी प्रेम भक्ति रूपी निर्मल जन के बिना अंतर करण का मल कभी नहीं जाता है रामचरित मानस उत्तर कांड अनेक जन्मों का विकार जो हर्दे में मल के रूप में जमा रहता है वो हरी भक्ति से ही दुलता है जिनके चरण कम्लों के सेवा में निरंतर बढ़ने वाली प्रिती तपस्वियों के अनेक जन्मों के संचित मनों मल को नश्ट कर देती शीमत भागवत इसी कवर्णन करती राम चरित मानस में आता है कि विक्ति में कोई गुण हो नहो कि यवल भगवान में प्रेम होने से सब गुण आ जाएंगे सब गुणों को देने वाली एक भगवान के चरणों के प्राप्ती ये वशिष्ट ने कहा है प्रभु पद्र प्रेम के बिना सर्व गृत्वादी गुणों के होते वे भी सारी सारी ज्यान व्यर्थ है महर्शिव वशिष्ट इस रहस को जानते थे इसलिए उन्होंने कहा राम चरित मानस में अंतिम में जो बार में सबसे अंतिम बात कहते हैं नाथ एक बर मांगाऊं है नाथ मैं आपसे एक वर मांगता हूं करपा करके दीजिए है राम जी आपके चरण कमलों में मेरा प्रेम जन्म जन्मांतर में भी न घटे वशिष्ट जी की प्रेम भरी बातया सुनकर शीराम जन जी को बहुत अच्छा लगा उनने कहा आप तो मेरे गुरु हैं इस प्रिकार के मरियादा को ध्यान में रखते हुए पिसंता जटा कर मिना कुछ कहे ही वशिष्ट जी को अखंड भक्ती का वर दे दिया और शीराम की उन पर पूर्ण करपा हो गई शीराम के अनन्य भक्त भगवान राम के गुरू महरशी वशिष्ट भगवति अरुंधती देवी के साथ सब्तुर्शी मंडल में आज भी इस्थित होकर भगवान शीराम की प्रेम में भक्ती में निमगन रहकर सारे जगत के कल्यान की प्राथना निरंतर करते हैं पर वशिष्ट के साथ विश्वमित्र की कथा जुड़ी है पर वशिष्ट के साथ विश्वमित्र की कथा को मैं कल सुनाऊंगा वशिष्ट का वर्णम थोड़ा सा और सुनाऊंगा उसके आद में बहुत अच्छा सुन्दर सा एक गीत सुनाना चाहता हूँ जो हम लोग वशिष्ट का आभान करते हैं उसके लिए वशिष्ट ने जो ग्रंथ लिखे हैं मैं बताना चाहता हूँ सात्य मंडल के द्रश्टा वशिष्ट है रगवेद के 104 सुक्तों में 841 रिचायल लिखी है आदि आदियों के पुझे देवी देवताओं के स्तुती उन्होंने लिखी है योग वशिष्ट महरामायन ये उनकी लिखी हुई है वेराग ये मुमुक्षत उत्पत्ती स्थिती उपराम निरवान कुल में लाके 32,000 शलोक है वशिष्ट स्मिती ग्रंथ है इसमें 30 अध्याय है वशिष्ट सहीता ये शाक्त तंत्र का ग्रंथ है ये भी उन्हीं का लिखा हुआ है वशिष्ट ने धनुरवेद का उपवेद लिखा है चोटा सा ग्रंथ वशिष्ट पुरान वशिष्ट रादकल्प वशिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् नहीं से जनकी करूणा से भरा सगा जिसका मन है उनुमनिशेष्ट वसुष्ट पूझ वर्दाँ आत्सहिं उनुमनिशेष्ट वसुष्ट बूझ वर्दाँ आत्सहिं ओन दवतb diagnostic बुद्यम्सिस्थाया कर्म कर्द्रें नाम्से खर्म भू पाय महतेशिया भुकानाम्र शतாयनए इतनों आए हमने वशिष्ट का आवान भी किया वशिष्ट का गयन भी किया वशिष्ट के महिमा भी सुनाई मुझे पुरी उम्मीद है महश्य वशिष्ट आपके जीवन में स्थापित होंगे उस गुरु सत्ता को भावरा नमन करेंगे जिनकी क्रपा से ये आज का स्वात्या संबल हो सका आज का स्वात्याय है हमारे जीवन में भगवान की प्रती भगवान राम के प्रती एक प्रती पैदा करें एक छोटा सा छंद उसका हम लोग गायन करेंगे और गायन करके फिर शांती पाट करेंगे जब ब्रह्मा जी के मन में बड़ा हर्श होता है उनको पता लगता है कि भगवान आने के लिए तयार हो गए है धरती पर तो भगवान की इस्तुति कहते हैं जय जय सुरनायक जन सुपदायक चलत पाल घर उनका जय सुरनायक जन सुपदायक जयत तहल घर उनका कोड़ जहित तारी जय सुरारी जन दुसे ताप्रिय जंपा पालन सुर घर ने अदभुत करने मरमन जा नहीं कोई जय सुरनायक जन सुपदायक चलत पाल घर उनका में तो इसका अभिहास नहीं था हमें भी और इनको भी तो एकल जराम सुर्ट मरस लेके आएंगे आप लोग से ताकि मेरे साथ गा सके और मैं भी थोड़ा अभिहास करके होंगा मिझे नहीं आता मैंने इसको अलग रूप में सुना है जो मुकेश की रामयन है या जो और रामयन है उनमें अलग ढंसे है बहुत सुन्दर ढंसे है हम वैसा नहीं गा सके वैसा प्रस्तुत नहीं कर सके उसके लिए भगवान सिक्षा मा मांगते है शान्ती पाठ ओं घyau shánti गंत रड। घंत रूम् शांति पित्तव शांति रापह शांति रोषःधया sh biological son conversationi हुष्व क्षा थाले शांति बनूड स्वत्त यायँ शांति-। जह्वस्यवा शांति-श्यवा शांति-ब्रह्म-शाँंति-श्वा क्षांति-श्यव Α्हों-ग। शांति रेंगे ओम सांति शांति सर्वारिश शांति वावतु कल विश्वा में तरिश्विवारे मिच्छा करें